orange juice तो हम आम सर्व करते ही हैं, अगर आप इस तरीके से अपने मेहमानों को orange juice सर्व करेंगे तो उन्हें बहुत पसंद आएगा। गर्मी का मौसम शुरू हो गया है, तो उसके लिए हम आज बना रहे हैं बहुत ही रिफ्रेशिंग ड्रिंक orange mojito. उसके लिए हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है। पुदीने की बीस से पच्चीस पत्तियां पुदीना, fresh पुदीना है ये, डेढ़ नींबू, एक नींबू के हमने आठ पीसेस काट लिए हैं, उसके बीजे सब निकाल लिए। चार टीस्पून mishri का पाउडर, आप इसके बदले चीनी भी इस्तेमाल कर सकते हैं या अपने स्वाद के अनुसार मीठा आप डाल सकते हैं। हमने चार टीस्पून डाला है। सोडा, orange juice दो सौ एम एल और आइस क्रश की हुई। तो चलिए mojito बनाना शुरू करते हैं। एक मग लेंगे, उसमें ये पुदीने की पत्तियां डालेंगे। अब इसमें ये नींबू के पीसेस डालेंगे, mishri या पिसी हुई चीनी, या आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं जितना मीठा आपको चाहिए। हमने चार टीस्पून डाली है। अब इन्हें हम मडल करेंगे। मेरे पास मडलर नहीं है, इसीलिए मैं ये कड़छी के पीछे के हिस्से से कर रही हूँ। ये ऐसे चपटा हिस्सा होना चाहिए पीछे से। इसे ऐसे मडल करेंगे ताकि सब फ्लेवर इनके आ जाएं। अब इसमें orange juice डालेंगे। ये हमने दो सौ एम एल orange juice लिया है। अब इसे फोर्क के साथ अच्छे से स्टर करेंगे ताकि सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब इसमें आइस डालेंगे क्रश की हुई, ऊपर से सोडा डालेंगे। इसे फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे। हमारा ठंडा ठंडा कूल कूल mojito तैयार है। इसे पुदीने की पत्तियों से गार्निश करेंगे और इसे सर्व करेंगे। तो ये रही हमारी आज की रेसिपी orange mojito. आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें अपना फीडबैक दीजिए और हमें बताइए कि आपको ये हमारी रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching.